वीडियो आप बिल्कुल सभी देख रहे हैं इस वीडियो में आप अगर आब लेना साथा साथ बैल आइकन को भी दबा देना तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने जो भी स्मार्टफोन लिया है वो हमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी देखने को मिलते हैं और सभी स्मार्टफोन के अंदर हमें फूल एचली डिस्पले देखने को मिलती है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं अभी दोस्तों गर पांचों नंबर की बात करें तो पांचों नंबर पराता हमारे पास Realme की तरफ से Realme 8 Pro इस फोन के अंदर दोस्तों में 6.4 इंज की Super AMOLED डिस्पले मिलती है जो की 60Hz refresh rate के साथ देखने को मिलती है और इस पर हमें Corning Gorilla Glass 5 का protection देखने को मिलता है तो दोस्तों डिस्पले यहां पर हमें काफी अच्छी मिलती है यहां पर हमें Super AMOLED डिस्पले मिलती है जिससे की आपको colors वगेरा ज्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे इसके साथ दोस्तों इस phone के अंदर में Snapdragon 720G processor देखने को मिलता है जो की A10M पर based है और यह में Adreno 619 GPU पर देखने को मिलता है तो दोस्तों Realme की 6, 7 और 8 तीनों smartphone के अंदर में Snapdragon 720G processor मिलता है यह processor दोस्तों में इस price के इसाफ़ से ठीक ठाक सा देखने को मिलता है इसके साथ दोस्तों इस phone के अंदर में Realme UI 2.0 देखने को मिलता है जो की Android 11 पर रन करता है और दोस्तों अगर बात करें इसके camera की तो इसके अंदर में 108MP का quad camera मिलता है जो की Samsung के HM2 sensor के साथ देखने को मिलता है और दोस्तों इसके अंदर में 8MP का ultra wide और 2MP का macro और 2MP का depth sensor देखने को मिलता है इसके साथ दोस्तों इसके अंदर में 16MP का selfie camera देखने को मिलता है इसके साथ दोस्तों इस phone के अंदर में 4500 mh की battery मिलती है जो की 50W के fast charger के साथ आती है तो दोस्ते हैं आपर हमें चार्जर, स्पीड और बैटरी में अच्छी खासी देखने को मिलती है, जो कि आपको लगबग एक दिन तक आराम से निकाल देगी, इसके साथ ही दोस्तों इस फोन के अंदर हमें अंडर डिस्प्ले फिंगर्प्रिंट देखने को मिलता है, फोन मिलता है, जहांपर हमें 108 मेगा फिक्सल का कैमरा मिलता है, और एक सूपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, और प्रोसेसर भी ठीक ठाक साथ देखने को मिलता है, अभी दोस्तों अगर चोथे नंबर की बात करें, तो चोथे नंबर पराता है, हमारे पास Poco की तरफ से Poco X3 Pro, इस फोन के अंदर दोस्तों में 6.67 इंच की Full HD प्लस IPS दिस्प्ले देखने को मिलती है, जो की 120 हर्ज रीफ्रेश रेट के साथ देखने को मिलती है, और यह हमें को रिला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन के साथ देखने को मिलता है, तो दोस्तों डिस्प्ले आपर 106 40 GPU पर देखने को मिलता है, तो दोस्तों प्रोसेसर यहां पर हमें काफी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है, इस प्राइज रेंज के इसाब से, इसके साथ दोस्तों यह फोन हमें MIUI 12 पर देखने को मिलता है, जो की Android 11 पर रन करता है, और अगर कैमरे की बात करें, तो इसके अंदर हमे 48 Mepixel का Quad Camera मिलता है, जहां पर हमे 48 Mepixel का Prime Prime Camera मिलता है, जो की Sony के सेंसर IEMX 582 के साथ देखने को मिलता है, और इसमें 8 Mepixel का Ultra Wide, 2 Mepixel का Macro और 2 Mepixel का Depth सेंसर मिलता है, इसके साथ ही दोस्तों, इस 40 Mepixel का Selfie Camera मिलता है, अगर बैटरी देखने को मिलता है, है जो कि 33 वोट के फास्ट सर्जर के साथ हती है दोस्ते आपर में बैटरी भी काफी ज़्यादा अच्छी देखने को मिलती है इसके साथ ही दोस्तों इस पॉन के अंदरे में साइड माउंटेड फिंगर पिंट देखने को मिलता है यूफस 3.1 स्टोरेज टाइप मिलती है और स्टीरियो स्पिकर का भी ओप्सन देखने को मिलता है और दोस्तों अगर प्राइज देखें तो इसका 6GB 128GB वाला वेरिंट से में 1899 में देखने को मिलता है अब अगर तीसरे नंबर के बात करें तो तीसरे नंबर प्राता हमारे पास साउमी की तरफ से मी 10 आई इस पॉन के दोस्तों इस पॉन के अंदर हमें ग्लास बैक देखने को मिलता है तो दिखने में ये स्मार्टफोन में काफी ज़्यादा प्रीमियम सा देखने को मिलता है और दोस्तों अगर प्रोसेसर की बात करें तो इसके अंदर हमें स्नेप डेकन 750G प्रोसेसर मिलता है जो कि एक 5G प खाए मेल करता है और अग confiscate को कैमरा मिलता है जहांपर में ex 16 वेगा फिक्सल का एक सेलफी कैमरा देखने को मिलता है अभी अगर बैटरी की बात करें तो इसके अंदर हमें अड़तारी सो बीस हैमेज की बैटरी मिलती है जो कि 33 वोट के फास्ट चार्जर के साथ आती है इसके साथ ही दोस्तों इस फोन के अंदर हमें साइड माउंटेड फिंगर फिंट देखने को मिलता है टाइप सी मिलती है स्टीरियो स्पिकर का उप्शन मिलता है आईपी 53 रेटिंग देखने को मिलती है और इसमें यूफस 2.2 का स्पोर्ट देखने को मिलता है जो की LPDDR4X प्रेम टाइप के साथ देखने को मिलता है और अगर प्राइज की की तरब से Redmi Note 10 Pro Max इस फोन के अंदर दोस्तों में 6.67 इंज की सूपर AMOLED डिस्प्ले मिलती है जो की 120 हट्ज रीफ्रेश रेट के साथ आती है और यह में कॉर्निंग ही 8NM पर बेशेश और यह में एडिनो 618 जीप्यों पर देखने को मिलता है और यह फोन में मीवाई 12 पर देखने को मिलता है जो की Android 11 पर रन करता है तो दोस्तों यह स्मार्टफॉन में भूर्जी देखने को मिलता है इसके साथ ही अगर कैमरा देखें तो इस फोन के अब एक 16 मेगा फिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलता है अब एगर बैटरी की बात करें तो इसके अदर में 5020 साथ की बैटरी मिलती है जो कि 33 و साथ है अभी अगर दोस्तों पहले नमबर की बात करें तो पहले नमबर पराता हमारे पास रियल्मी की तरप से रियल्मी X7 5G इस स्मार्टफोन के अंदर दोस्तों में 6.4 इंज का सूपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है जो की 60 24 Méगा-फिक्षल का प्राइबडी केम्रा 8h maka का अल्टरा वाइड और 2 मेडा एक मीक्रो केमरा देखने को मिलता है उसमें मेक 16 मेडा पॉस्ति का फ्रैंट को मिलता है इसके साथ ही दोस्तों इस समार्टफोन के अंतर हमें डार्वัंस इटेंड यू प्रोसेसर मिलता है जो कि 7NM पर बेस्ट है और यह हमें माली जी 57 GPU पर देखने को मिलता है इसके साथ ही दोस्तों इस पॉन के अंदर में Realme UI देखने को मिलता है जो कि Android 10 पर अंद करता है और अगर बैटरी की बात करें तो इसके अंदर हमें इसके साथ ही दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर हमें अंडर डिस्प्ले फिंगर्पिंट देखने को मिलता है यूफस 2.1 इस्टोरिस टाइप LPDDR4 एक्स्रेम टाइप और टाइप सी देखने को मिलता है और अगर प्राइज की बात करें तो इसका 6GB 128GB वाला वेरियंट समय 1999 में देखने को मिलता है तो दोस्तों ये लिस्ट है वो मैंने प्रोसेसर को जड़ा प्रायोर्टी देते वे बनाई है और अगर आपके इसाब से कोई और ऐसा स्मार्टफोन है जो कि 20,000 की प्राइज के इसाब से काफी ज़्यादा बेस्ट है और वो मैंने इस लिस्ट में नहीं लिया है तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बता सकते हैं इसके साथ दोस्तों मैंने यहां पर जितने पी स्मार्टफ़न पिक किये थे और मैं मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातरम